क्या आप बता सकते हैं कि ऊनी वस्त्र हमें कहाँ से प्राप्त होते हैं? हमें सर्दी से बचाने वाले ये ऊनी वस्त्र खासकर भेड़ की जो त्वचा के बाल होते हैं, उन मुलायम घने रेशों से प्राप्त होते हैं। भेड़ों के शरीर पर जो मुलायम और घने रेशे आ जाते हैं, उन रेशों को ऊन कहा जाता है। उन रेशों का, उन बालों का उपयोग ऊन प्राप्त करने में किया जाता है। हालाँकि कुछ अन्य जंतुओं जैसे याक, ऊँट, बकरी आदि के शरीर के बालों का उपयोग भी ऊन प्राप्त करने में किया जाता है। दरअसल इसी ऊन को स्वेटर बुनने के लिए बाज़ार से खरीदा जाता है। भेड़, बकरियाँ आदि शाकाहारी होती हैं और वे घास और पत्तियाँ खाना पसंद करती हैं। गडरिये उन्हें हरे चारे के अलावा दाल, मक्का, ज्वार तथा खली आदि भी खिलाते हैं। दरअसल भेड़ों के रेशों की गुणवत्ता और उनके पोषण, जलवायु और उचित देखभाल और खान पान पर निर्भर करती है। जितना अच्छा खान पान होता है, उतनी ही अच्छी ऊन की गुणवत्ता होती है। भेड़ों तथा अन्य जानवरों द्वारा ऊन प्राप्त करने के लिए इन्हें एक लंबी प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है। पाली गई भेड़ के शरीर पर बालों की अधिक वृद्धि होने पर उनके बालों को शरीर से उतार लिया जाता है और इस प्रक्रिया को ऊन के रेशों की कटाई कहते हैं। यह कटाई गर्मी के मौसम में होती है ताकि भेड़ों को इस मौसम में बालदार त्वचा वाले सुरक्षात्मक वातावरण के न रहने पर भी कोई कठिनाई न हो। क्या आपने कभी सोचा है कि ऊन के रेशों के लिए भेड़ों के बालों को उतारने में उन्हें कष्ट क्यों नहीं होता है? ठीक वैसे ही जैसे हमें हमारे बाल कटवाने में कष्ट नहीं होता है और काटने के बाद ये दोबारा से उग भी आते हैं। ठीक इसी तरह से भेड़ों को भी बालदार त्वचा को उतारने में कष्ट नहीं होता। कटाई के बाद रेशों को पानी की टंकियों में डालकर अच्छी तरह से धोया जाता है, जिससे उनकी चिकनाई, धूल और गर्त निकल जाए। यह क्रिया अभिमार्जन कहलाती है। आजकल अभिमार्जन मशीनों से किया जाता है। अभिमार्जन के बाद रेशों की छटाई होती है, जिसमें अच्छे रोएदार रेशों को उनकी लंबाई, चिकनाई और हल्केपन के आधार पर अलग अलग कर लिया जाता है। यह काम भी हाथों से या मशीनों से दोनों से किया जा सकता है।
इसके बाद प्राप्त रेशों को सुखा लिया जाता है और छोटे छोटे और कोमल रेशों को जो प्राप्त होते हैं, उनको ऊन के धागों के रूप में उनकी कताई की जाती है। कताई के बाद जो रेशे प्राप्त होते हैं, वो काले, भूरे या सफ़ेद रंग के होते हैं। इसके बाद इन रेशों को अलग अलग रंगों में रंगा जाता है। रंग बिरंगे ऊनी रेशे अक्सर रंगने की प्रक्रिया में आपस में उलझ जाते हैं। इसलिए इनको रंगाई के बाद सुलझाकर सीधा किया जाता है और फिर लपेटकर उनसे धागा बनाया जाता है। भेड़ों की संख्या की दृष्टि से चीन और ऑस्ट्रेलिया के बाद भारत का विश्व में तीसरा स्थान है।